मुझे अच्छे अच्छे होगे कराते हैं हमारा काम बढ़ाने के लिए घर में अल्लेडि इतने काम होते हैं कि सोसते हैं कि छिल्द इसे टाइम पर काम निमट जाए तो जाके रेस्ट करें कुछ करें बट पीछे-पीछे ऐसा होता है ना कि बच्चे काम बढ़ाते जाते हैं आगे-ागे सफाई होती है और पीछे से उनका कुछ ना कुछ चलता ही रहता है और बस खैर क्या कर सकते हैं बच्चे हैं बच्चे वाले घर में चीजे टूटना खराब होना पूरा इंटाइडी होना बट मुझे क्या होता है ना कि मुझे थोड़ा सा क्लीन चाहिए और इतन सान भी नहीं आ रहा है बहुत जादा एक्टिव रहता है और यह मेरी वेजेज भी आ गई थी तो मैं इसको स्टॉक कर रही थी और हमने मेरी हेल्प कराई स्टॉक करने में क्योंकि ग्रीन लीफी वेजेटेबल्स थी बहार रखती तो सूख जाती पूरी रात में तो इसलि बहुत जादा मन था जलेवी का क्योंकि कहीं बार क्या हुआ ना कि हम भार से कुछ मंगा रहे हैं चाट वगएरा तो उसका मन था की जलेवी आ जाए तो एक बार जलेवी और भी करी तो बहुत ही सौगी और ठंडी हो गई थी तो फिर बस मैंने सोचा कल रात में इसका क्योंकि ओवर नाइट थोड़ा से फर्मेंट हो जाएगा और फिर उसके बाद आप किसी भी बॉटल में उसी कैप में छेथ करके आप बना सकते हैं या किसी भी पॉलोथिन कोई ऐसी होती है न जिपलॉक वैसे पैकेट में आप कॉर्णर कट करके आप यह बना सकते हैं सीर और बस जली भी खा रहे थी मैं बना रही थी और फिर पीछे से बेडरूम में अर्ष ने यह देखे पूरी कार को पेंट कर दिया है पूरे जमीन पर पेंट लग गया और सूप भी गया है तो जब यह ऐसे काम होते हैं तो सच्ची में गुस्सा तो बहुत जादा आता है कि इस सारे काम बिगाड़ दिया हैं एक काम खतमनी हुआ दूसरा स्टार्ट हो गया और फिर बाथरूम में जाके इसको वाश करना तो बच्चे बस काम बढ़ाने में बस आगे आगे रहते हैं फिर बस यह फिर मैंने इसको निकाला बाथरूम से भार फिर जितना भी हर जंग खाना बनाने चली ति खाना भी में बना रहे थी बहुती सोबार सा लंज था और इतने दाल राईस बुन रहे थे और समी में मला रहे थी पवटभ़ने इजी रेसिपी है पहले समील का पेस्ट दी और हलका जो पानी हैं वो डाल कर एक सीटिघह लगा अपम्र जाएग इतने चिकन हो जाएगा फिर उसके बाद आप अपना इसको फ्राइ कर लें और दूसरी तरफ यह मना रही हूं रसम क्योंकि मुझे रसम बहुत मतलब क्या होता है ना खटा खटा रहता है तो बहुत टेस्टी लगता है तो जैसे डाल भी हो गई और साथ में रसम भी हो गया तो बहुत ही अच्छा कॉम्बिनेशन है आप जरूर ट्राइ कीज़ेगा तो रसम के लिए मैंने क्या ले लिया था लाल वेट अगर आपके पास साबूत है तो साबूत ले ले उसके अंदर जीरा डाल ले टमाटर प्याज नमक और उसके अंदर आप इमली का छोट असा प पाउडर मिलाए था बट जो मैं बनाती हूं रसम मुझे ऐसे लगता है कि वह ज्यादा टेस्टी होता है खटा-खटा मुझे एच्छा नहीं लगा रसम पाउडर मिला के और बस रसम रेडी था तो मैं बना रही हूं अपना पेपर फ्राइड चिकन और यह मैंने नमक और उसको मैंने साथ में मिक्स कर लिया है अगर आपके पास अल्रेडी नमक और शॉल्ट पेपर मिक्स हैं तो फिर मत कीज़ेगा और थोड़ा सा ओयल गरम करके हम इसको शैलो फ्राइड करेंगे चिकन को बॉइल तो था यह बिल्कुल कोख है सिर्फ हल्दी लेसन अगर का पे जारा कुछ नहीं इसके साथ से सही है और बस उसके बाद आप थोड़ा सा और तेल डालें कि मुझे थोड़ा सा कम लग रहा था अगर आपने सही तेल डाला है तो फिर मत डालेगा और हम बस फिर इसको फ्लिप कर लेंगे देखी कितना मतलब यह बहुत ही जादा क्रिस्प हो गया था जो यह गोल्डन कलर आ रहा था ना तो हम सारे चिकन को इसी तरह करके फिर दुबारा से उसके ओपर इसी तरह प्रेपर डालेंगे क्योंकि यह पर फ्राइचिकन है तो बस इस तरह फिर वो दूसरे साइड से सिख जाएगा आप जरूर से यह ट्राइचिकन होता है और बोरो जाते हैं एक ही टाइचिकन खाने से और यह बहुत ही मतलब बैस्ट है कोई आप नॉर्मल सब्स भी कोई भी मतलब नॉर्मल खाना बन रहा है ना तो आप यह उसके साथ बनाईए तो बहुत ही ज़्यादा टेस्टी और ज सब्सक्राइब कीज़ेगा और जो मेरी वीडियो को फर्स टाइम देख रहे हैं सब्सक्राइब कीज़ेगा इंशाला फिर मिलेंगे अलाहाफेज